स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, डाकघर विधेयक 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका उद्देश्य अठारह के 125 वर्ष पुराने भारतीय डाकघर अधिनियम को निरस्त करना है। दो, यह विधेयक अठारह के अधिनियम के तहत सभी दंडों और अपराधों को समाप्त करता है। तीन, निजी कुरियर सेवाओं को नए अधिनियम से छूट दी गई है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। डाकघर विधेयक 2023 हाल ही में पेश किए गए डाकघर विधेयक 2023 का उद्देश्य भारतीय डाकघर अधिनियम अठारह को निरस्त करना है, जो 125 वर्षों से अस्तित्व में है। अतः कथन एक सही है। यह विधेयक अठारह के अधिनियम के तहत सभी दंडों और अपराधों को हटा देता है, अतः कथन दो सही है। उदाहरण के लिए डाकघर के अधिकारियों द्वारा किए गए अपराध जैसे कदाचार, धोखाधड़ी और चोरी सहित अन्य को पूरी तरह से हटा दिया गया है। 2023 विधेयक पहली बार निजी कुरियर सेवाओं को अपने दायरे में लाकर उन्हें नियंत्रित करता है। अतः कथन तीन सही नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह भारत सरकार के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की एक एजेंसी है तथा देश में सभी मौसम संबंधी एवं अन्य संबंधित मामलों की देखरेख करती है। दो, आईएमडी सभी के लिए प्रारंभिक चेतावनी कार्यक्रम के लिए संयुक्त राष्ट्र के साथ सहयोग करता है, जिसमें 30 चिन्हित देश शामिल हैं। तीन, ऊर्जा, पर्यावरण और जल परिषद यानी सीईईडब्ल्यू नीति निर्माण के लिए आईएमडी की एक शाखा है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारत मौसम विज्ञान विभाग देश की राष्ट्रीय मौसम विज्ञान सेवा के रूप में कार्य करता है। साथ ही मौसम विज्ञान एवं अन्य संबंधित क्षेत्रों की देखरेख के लिए उत्तरदायी प्राथमिक सरकारी इकाई है। भारत सरकार के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के तहत संचालित यह विभाग विभिन्न मौसम संबंधी एवं संबद्ध चिंताओं को दूर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
अतः कथन एक सही नहीं है। आईएमडी ने संयुक्त राष्ट्र के सभी के लिए पूर्व चेतावनी कार्यक्रम में योगदान देने के लिए साझेदारी की है, जिसके लिए 30 देशों की पहचान की गई है। अतः कथन दो सही है। सीईईडब्ल्यू किसी सरकार, राजनीतिक दल, विश्वविद्यालय या किसी अन्य संगठन से संबद्ध नहीं है। हालांकि सीईईडब्ल्यू का विभिन्न हितधारकों के साथ मजबूत सहयोग है, किंतु यह पूर्ण रूप से स्वतंत्र है। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, Biomarker के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह किसी जीव के भीतर एक विशिष्ट रोग स्थिति या अन्य शारीरिक स्थिति के संकेतक के रूप में कार्य करता है। दो, यह एक ऐसे पदार्थ को संदर्भित करता है जिसे अंग प्रकार्य अथवा स्वास्थ्य संबंधी पहलुओं का अध्ययन करने के उद्देश्य से किसी जीव में अंतक्षेप किया जाता है। तीन, चिकित्सा के क्षेत्र में एक Biomarker किसी बीमारी के मात्रात्मक संकेत के रूप में कार्य करता है जो किसी विशेष रोग स्थिति के अस्तित्व अथवा डिग्री को दर्शाता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। Biomarker यह किसी जीव के भीतर एक विशिष्ट रोग स्थिति या अन्य शारीरिक व्याधि की स्थिति के संकेतक के रूप में कार्य करता है। अतः कथन एक सही है। यह एक ऐसे पदार्थ को संदर्भित करता है जिसे अंग प्रकार्य अथवा स्वास्थ्य संबंधी पहलुओं का अध्ययन करने के उद्देश्य से किसी जीव में अंतक्षेप किया जाता है। अतः कथन दो सही है। चिकित्सा के क्षेत्र में एक Biomarker किसी बीमारी के मात्रात्मक संकेत के रूप में कार्य करता है जो किसी विशेष रोग स्थिति के अस्तित्व अथवा डिग्री को दर्शाता है। अतः कथन तीन सही है। बता दें कि Biomarker पर्यावरणीय रसायनों के संपर्क, चिरकालिक मानव बीमारियों के विकास तथा बीमारी के बढ़ते जोखिम वाले उपसमूहों की पहचान के बीच संबंधों को समझने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड यानी NDDB के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड मूल रूप से सोसाइटी अधिनियम 1860 के तहत एक सोसाइटी है। दो, इसे राष्ट्रीय महत्व की संस्था घोषित किया गया है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड यानी NDDB यह मूल रूप से सोसाइटी अधिनियम 1860 के तहत एक सोसाइटी है, अतः कथन एक सही है। इसका विलय 12 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी से प्रभावी NDDB अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के तहत भारतीय डेयरी निगम में हुआ था। अधिनियम द्वारा नए निगमित निकाय को राष्ट्रीय महत्व का संस्थान भी घोषित किया गया, अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सत्तासीवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2011 ने सहकारी समितियों के गठन के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में स्थापित किया। दो, सहकारी समितियों से संबंधित भाग नौ बी विशेष रूप से बहुराज्य सहकारी समितियों पर लागू होता है, क्योंकि अलग-अलग राज्य राज्य सहकारी समितियों पर विधायी अधिकार बनाए रखते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। संतानवे संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2011 ने सहकारी समितियों के गठन के अधिकार को मौलिक अधिकार अनुच्छेद 19 के रूप में स्थापित किया, अतः कथन एक सही नहीं है। राजेंद्र एन शाह बनाम भारत संघ मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि संतानवे संशोधन द्वारा प्रारंभ की गई सहकारी समितियों से संबंधित भाग नौ बी विशेष रूप से बहुराज्य सहकारी समितियों पर लागू होता है, क्योंकि अलग-अलग राज्य राज्य सहकारी समितियों पर विधायी अधिकार बनाए रखते हैं। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, Rule of Law Index निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया जाता है? ए विश्व न्याय परियोजना, बी विश्व बैंक, सी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, डी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए विश्व न्याय परियोजना। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। विश्व न्याय परियोजना एक अमेरिकी नागरिक समाज संगठन Rule of Law Index प्रकाशित करता है, जो आठ मानदंडों का उपयोग करके कार्यकारी जवाबदेही और मौलिक अधिकारों के सम्मान के आधार पर देशों को सूचीबद्ध करता है, जिसमें मौलिक अधिकार, व्यवस्था तथा सुरक्षा, नियामक प्रवर्तन, नागरिक न्याय एवं आपराधिक न्याय, सरकारी शक्तियों पर बाधाएं, भ्रष्टाचार की अनुपस्थिति, सरकार की पारदर्शिता शामिल है। अतः विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, उन्होंने राजनीतिक रूप से वामपंथियों को एकजुट करने और अपने गृह राज्य बंगाल में महत्वपूर्ण समर्थन हासिल करने के लिए फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की है। दो, उनकी जयंती 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाई जाती है। तीन, बोस वर्ष 1926 में हरिपुरा में कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। सुभाष चंद्र बोस, उन्होंने एक नई पार्टी फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। इसका उद्देश्य अपने गृह राज्य बंगाल में राजनीतिक रूप से वामपंथ और प्रमुख समर्थन आधार को मजबूत करना था। अतः कथन एक सही है। उनकी जयंती 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाई जाती है, अतः कथन दो सही है। बोस वर्ष 1938 में हरिपुरा में कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए, अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, योन प्योंग द्वीप और बेनगनी ओंग द्वीप निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित हैं? ए दक्षिण कोरिया, बी उत्तर कोरिया, सी जापान, डी इंडोनेशिया। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए दक्षिण कोरिया। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। योन प्योंग द्वीप या योन प्योंगडो पीले सागर में दक्षिण कोरियाई द्वीपों का एक समूह है। यह इंचियोन से लगभग 80 किलोमीटर पश्चिम में और उत्तर कोरिया के हांगे प्रांत के तट से 12 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। बेनगनी ओंग द्वीप एक दक्षिण कोरियाई द्वीप है जो उत्तर कोरियाई सीमा के करीब पीले सागर में स्थित है। अतः विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, एक सारना धर्म के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी के संत सुधारक श्रीमंत शंकर देव द्वारा स्थापित एक आध्यात्मिक परंपरा है। दो, बताद्रवा एक सारना धर्म के अनुयायियों के लिए एक पवित्र स्थल के रूप में गहरा महत्व रखता है। तीन, इसे चोलों का संरक्षण प्राप्त था। उपर्युक्त में से कितने कथन सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। यह पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी के संत सुधारक श्रीमंत शंकर देव द्वारा स्थापित एक आध्यात्मिक परंपरा है, अतः कथन एक सही है। बताद्रवा एक सारना धर्म के अनुयायियों के लिए एक पवित्र स्थल के रूप में अत्यधिक महत्व रखता है, अतः कथन दो सही है। यह स्थानीय राजाओं, कुलीनों एवं भक्तों द्वारा दान की गई भूमि के बड़े हिस्से पर अधिकार करते थे, अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, गंगा सागर मेले के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, गंगा सागर मेला मकर संक्रांति के दौरान लगता है और यह भारत का सबसे बड़ा तीर्थ मेला है।
दो, यह वार्षिक तीर्थ मेला गंगा नदी और बंगाल की खाड़ी के संगम पर सागर द्वीप पर आयोजित किया जाता है। तीन, केंद्र सरकार द्वारा इसे राष्ट्रीय मेले का दर्जा दिया गया है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। गंगा सागर मेला जो मकर संक्रांति जनवरी के मध्य के दौरान लगता है, कुंभ मेले के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा तीर्थ मेला है। अतः कथन एक सही नहीं है। यह वार्षिक तीर्थ मेला लाखों लोगों को गंगा और बंगाल की खाड़ी के संगम पर स्थित सागर द्वीप की ओर आकर्षित करता है एवं प्रसिद्ध राजा भागीरथ द्वारा गंगा के पृथ्वी पर अवतरण का स्मरण कराता है। अतः कथन दो सही है। पश्चिम बंगाल सरकार मेले को राष्ट्रीय दर्जा देने की मांग कर रही है, जिससे केंद्रीय वित्त पोषण और बुनियादी अवसंरचना के विकास में वृद्धि होगी, जिससे पश्चिम बंगाल में पर्यटन एवं आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा मिलेगा। अतः कथन तीन सही नहीं है। आगे बढ़ने से पहले बता दें कि Drishti IAS के IAS GS foundation course live online पर 25 जनवरी तक 40% तक का डिस्काउंट उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। अंत में देखते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा देश Argentina and Chile के साथ लिथियम त्रिकोण का हिस्सा है? A Brazil, B Colombia, C Bolivia, D Australia. इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।